मैं मा हूँ, धर्ती मा महान और अनमोल वस्तुएं उन्ही को मिलती हैं जो उसके सुपात रहूं अमर वही हो सकते हैं जो शांते प्रिये हों, जिनके उंचे आदर्श हों, जो परहत के लिए जीवन जीते हों किन्तु जिनके मन में द्वेश और घ्रणा हों, जो युद्ध और हिंसा के पैचारक हों, वे केवल दंड के पात्र होते हैं इसलिए श्रिविष्णु ने देवताओं को अमरित दिया और स्वर्भानु को दंड जिसने चल करके अमरित पी लिया था श्रिविष्णु ने स्वर्भानु का सिर धड से अलग कर दिया स्वर्भानु का सिर राहु और धड केतु बनकर आज भी नक्षत्र लोप में विद्यमान है और चूंकि चंद्रमा ने उसका भेट खुला था इसलिए आज भी राहु और केतु की चंद्रमा से शत्रुता है परंतु क्या सागर मन्थन के उपरांत सत्य और असत्य की लडाई का अंत हो गया मुझे तु रगता है कि ना केवल ये युद्ध जारी है बलकि इस युद्ध में एक नया मोड आने वाला है बुर्खों नारी तुम्हारी दुर्बलता है और जो सुन्दरता पर मोहित होकर अपना लक्ष भूल जाते हैं में जीवन में कुछ नहीं कर सकते हैं तुमने मेरे सारे किये कराय पर पानी भेर दिया अब तुम देवताओं का कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे वो अमर हो चुके हैं अमर ठेर जाइए कौन है आप लोक हम ब्रहों पुत्त संकादिक रिशी हैं मेरा नाम सत है यह है सनंदन सनक और शोनक अपने आने का उदेश्य बताईए रभू के द्वार पर आने का उदेश्य रभू के दर्शन की इच्छा के अत्रिक्त और क्या हो सकता है द्वार पालो हाँ अभी उनसे नहीं मिल सकते क्यूं नहीं मिल सकते द्वार पालो पर विश्राम कर रहे हैं कैसी बाते करते हैं गाने एक प्राणी आप एक आप से कह दिया कि आप अभी उनसे नहीं मिल सकते हैं तो आप लोड़कों नहीं चाहते हैं एक द्वारपालों हम तुमसे विंति करते हैं कि हमें अपने लक्षमी नायन के दर्शन के लिए पीत जाने दो हम बहुत दूर से उनके दर्शन को आए हैं एक प्रबार कह दिया कि अभी आप उनके पास नहीं जा सकते तो फिर हट क्यों कर रहे हैं तो फिर द्वारपालों पसका अच्छा नहीं होता शाहें वोपस कितना भी उचा हो तुम तो एक द्वारपाल का छोटा सा पत्पाकर इतना ने लगे तुमने अपने अभीमान में आकर हमारी राहा रोकी हमें अपने प्रबू से मिले नहीं दिया तुम्हें इसका डंड मिलेगा हम तुम्हें शाप देते हैं जाओ तुम दोनों राक्षु सुन जाओ हे रिशिगण विश्णु लोक में आपका स्वागत है प्रभू इन रिश्यू ने हमें श्राप दे दिया हम तो केवल अपने कर्टव्य का पालन कर रहे थी प्रभू कर्टव्य पालन का अर्थ ये तो नहीं कि आप मेरे और मेरे भक्तों के बीच दीवार बन जाएं है आप दोनों से घोर अपराद हुआ है और इस अपराद का दंड तो मिलना ही था है जै जिस प्रकार ब्रिक्ष और उसकी जड़ का नाता कोई नहीं तोड़ सकता उसी प्रकार मेरे और मेरे दर्शनाभिलाशी के बीच कोई नहीं आ सकता मेरे दर्शनार्थी मेरी संपत्ती है जै और स्वया मैं उनकी संपत्ती हूँ हम दोनों का एक दूजे पर समान अधिकार है जब भी कोई ईश्वर और भक्त के बीच आने का प्रयास करेगा किसी न किसी रूप में अवश्य दंड पाएगा है रे शीगन आपको विश्णो लोक में जो कश्ट हुआ उसके लिए मैं स्वयम आपसे च्छमा मांगता हूँ हम दन्यों गए प्रभू आपके दशन होए हमारा जीवन सफल हो गया हमारे जीवन का तो एक युद्धिश है आपकी आराधना और उपासना आपको देखा तो हमारी नेजरों की त्रिप्ती हो गई प्रभू उनसे कहिए कि मैं क्षमा कर दें पर सरवेश्वर हमें इनके शाप से मुक्ति दिलाईए नहीं विजय यह नहीं हो सकता रिशी का शाप धनुष से निकला हुआ बान होता है उसे न रोका जा सकता है और नाहीं वो लौट सकता है है रिशीगान मैं आपसे यह तो नहीं कह सकता कि आप इन दोनों को अपने श्राप से मुक्त कर दीजिए इन मूर्खों से जो भूल हुई है उसके लिए वो दंड के पात्र तो है पर इन्हें यह तो बताईए कि इन्हें यह दंड कब तक भोगना होगा क्या आपके शाप से मुक्ति पाने का कौई मर्ग नहीं है यह सर्विषवर हमारे शाप से मुक्ति पाने का एक ही मार्ग है आपके द्वार पाल जय और विजय को हमारे शाप के कारण तीन बार राक्षे शोनी में जनम लेना होगा और तीनों बार अपसे वैर करना होगा और ओ तीनों जन्मों में आपके हाथों मित्यू प्राप्त करनी होगी पहले जनम में जय और विजय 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 हो जाएगी एह सरविश्वर अपकी जय हो जय हो जय हो जिए लोकिनात आप को कोटी-कोटी ब्रणाम एह रिष्यगण आपका श्राप हमारे सिर माते पर हमापका श्राप सिर जुका कर स्विकार करते हैं और मुक्ति मार की खोज में निकलते हैं मैं मां हूं धर्दी मां संकादिक रिशियों के शाप ने जय और विजय को विष्णु लोग छोड़ने पर प्रिवश कर दिया उन्हें ये शाप केवल इसलिए मिला कि उन्हें अपने पत पर अभिमान हो गया था ये समझने लगे थे किश्वी विश्णु के द्वारपाल जैसा पत पाकर वे अब विश्यों और देवताओं से भी अधिक महान हो गया है अपने पत पर अभिमान करना और पत का अनुचित पयोग करना हर यूग में दंड के योग के अपराद रहेगा सनकादिक विश्यों का शाव पहली बार उस समय रंग लाया जब जै ने कश्य विश्य की पत्मी दिते के गर्भ से असुराज, हिरने आक्ष और विजई ने उसके अनुच हिरने पक्षितों के रूप में जन लिया ये दोनों भाई बहुत बल्वान, बहुत शक्तिशाले, बहुत खमंडी, बहुत गोधी और कूर थे पर एक दूसरे पर निच्छावर थे टल्ड़ि छाँ शकर Wenn Youma is one for Two क्रिका कि अल्ड़ पर रो जूसरे शक्षितों और कॉ皲र्ण उसक्षितों के खिबन escapes दो ये वे खिवग़ितों शक्षित आरूट बहुत ने उसक्षितों दितों retrouveग स्क्षितों के रिखनममार 001 हुई को जए ए ररिव तर ये हुआ! झाल झाल कि मेरा ब्राता कितना बल्वान है मुझे तुम पे गर्व है हिरंडे का सबूर तुम केवल मेरे ब्राता ही नहीं मेरा दाहिना हाथ भी हो कि का मैं जो भी हूँ आप फी के कारण हूँ कि मिर्मन में 10% आदर यादर सनी है कि प्राता शरी है हैं हम दोनों मिलकर तीनों लोकों को जीत सकते हैं हां तुम कहते हो तो मैं तुम्हें तीनों लोक जीत कर दिखा दू हिरन्य कशपू मैं अमा हुँ धर्ति मां हिरन्याक्ष ने तीनों लोक जीतने कि ध्धोन में संसार में आधंक का ऐसा ववंदर उठाया कि मानवता करह उठे वो बहुत अत्याचारी और निर्दई राजा सित्थ हुआ उसके युग में विनाश और आधंक ने ऐसा नंगा नाच नाचा कि संस्कृति और संभेता ने लजाकर आखें जुका ली उसने जीवन की हर मधुर्ता को हर सुन्दर्ता को ऐसी निर्दैता से कुछला कि मैं खबरा गए चारों और आग ही आग रक्त ही रक्त दिखाई दे रहा था वो निर्दै मेरी और बढ़ा मेरे तो प्राण सूख गए शायद हर सत्ता के लोभी की भादे वो सबसे पहले मुझे प्राप्त करना चाहता था मैं उसके भैसे भागी पर उसने मुझे पकड़ लिया उसने मेरा अभरन किया मुझे मेरी इच्छा के विरुद्ध पाताल में ले गया कोई राह ना देखकर मुझे दुख्यारी ने अपने स्वामी अपने नाथ श्रेविष्णू के स्तते की उन्हें रोकर पुकारा और विष्णू तो हर दुख्यारे मन की करण पुकार सुनते हैं मेरी पुकार सुनी वे समझ गए कि अदे मुझे कुछ हो गया तो मानव बेघर हो जाएगा मानवता का मंदिर गिर जाएगा सो हो आए वहां भी आए जहां केवल कीचड़ था गंदगी थी ऐसी जगह पर आने और मुझे बचाने के लिए उन्होंने वारह जैसा रूप लेना भी स्विकार कर लिया ये उनका तीसरा अवतार था जिसे इतिहास वारह अवतार के नाम से जानता है वे आए और उन्होंने मुझ अबला को असोर राज हिरन्याक्ष के पंजे से छोड़ा लिया और मानवता को बचाने मानव का कल्यान करने के लिए हिरन्याक्ष का वद भी कर दिया परन्तो हिरन्याक्ष का वद भी आतंक का अंत नहीं सित हुआ इस कहानी को तो आगे बढ़ना ही था उसने संसार से विश्णु का नाम मिटा देने का प्रण कर लिया कर देने सरे बढ़ना ही आए हुआती है कर दो कर दो कर दो कर दो स्वाम को जीवन और मृत्य का स्वामी समझने वाले विश्णू साफधान साफधान हो जाओ तुम्हें मेरे प्राता श्री रिणाक्ष के रख्ट की एक एक बूंद का मुल्ने चुकाना होगा तुम्ने जो गाओं उनके शरीर पर लगाई थे उसने उनकी शरीर को ही नहीं मेरी आत्मा को भी चल्ली चल्ली कर दिया है जब तक मैं तुमसे प्रतिशोद नहीं लूँगा मैं जैन की श्वास नहीं लूँगा अब मेरे जीवन का एक उद्धेश है प्रतिशोद प्रतिशोद केवल प्रतिशोद यदि तुम में सहस है, तो मेरी चिरोती स्विकार कर लो, स्विकार कर लो तुम पुत्र, किस से प्रतिशोद लेने की बात कर रहे हो हिरन कशिपू? उसी से, उसी विष्णू से, जिसने मेरे भातों को निर्दैतों से मार डाला माते तुम्हारा तो केवल भाई था वो, मुझसे पूछो, जिसके नेनों की चियोती था वो, जिसकी कोक से जन्मा था वो, जिसका पूत्र था वो, क्या तुम्हारा दुख मेरे दुख से भी माहन है? नहीं पूत्र, मेरे दुख का तो अनुमान भी ने लगाया जा सकता, परंतु उसने एक ऐसा पाप किया था, जो क्षमयो के नहीं था क्या अप्राद किया था मेरे भाता ने? उसने धर्ती का अपारण किया था, एक नारी का अपारण और एक नारी का अपारण अक्षम में अप्राद है पूत्र अपरण कोई अप्राद नहीं माते, अपरण तो हमारी असुर संस्कृती का एक अंच है जिस संस्कृती का आधार अपारण हो, जिस संस्कृती का अंच अपारण हो, वो संस्कृती कभी पनप नहीं सकती पूत्र, उसका विनाश निश्चित है अपहरन समाज का सबसे बड़ा अप्राध है पाप है मादे शक्ति है हमारे पास सहसे हमारे पास जो वस्तू हमें सुहाती है हम उसे छील लेते हैं जिनकी भुजाओं में शक्ति है उनका उत्तरदायत्व भी उतना ही होता है पुत्र वे नारी की रक्षा करते हैं उसका पहरन नहीं नहीं मादे हमारी शक्ति पर कोई भी उत्तरदायत्वां कुष नहीं लगा सकता जो भी हमारी महानता के समक्ष सिर नहीं जुकाएगा हम उससे कुचल देंगे जो भी हमारी आज्ञा का पालन नहीं करेगा उसका भी वही परिणाम होगा जो धर्ति का हुआ तो फिर ये भी जान लो पुत्र, कि जो ऐसा आचार करेगा, उसका परिणाम भी वही होगा, जो पुत्र हिरन्याक्ष का हुआ था, तुम विश्णू की शक्ति को नहीं जानते पुत्र और विश्णू मेरी शक्ति को नहीं जानता मते पर उन्तु जिस दिन, जिस दिन मैं उसे उसकी शेश शैया से नीचे खसीठ लूँगा, उसके सिघासन को दामा डोल करतूँगा, उस अभिमानी से उसकी सारी शक्ति और तेवताओं से उनका प्रताप छीन लूँगा, उस दिन माते, उस दिन, उस दिन वो मेरे शक्ति जान जान लेगा, बाली भाती जान लेगा, ऐसा मत कहो पुत्र, ऐसा मत कहो, मते, तुम्हारी सोगंध, मैं श्रिष्टी से विश्रु का नाम मिटा दूँगा, मैं उसके किसी भी नाम लेवा को जी भी तही छड़ूँगा, सेनपति विडल, आज्या सुर्राज, हमारी सेनप को आदेश दो, कि चार और फैल जाए, जिस जीप पर विश्रु का नाम हो, उसे काड़ दे, जो कान विश्रु का नाम सुनते मिले, उनसे सुनने की शक्ति छिल ली जाए, जो आज्या सुर्राज, जो, अर्शिष्टी में यह संदेश सुना दो, कि विश्रु की प्रभुदा का युक समाप्त हो गया, अब एक नए युक, हिरने कशपु युक का अरंब हो रहा है, जो भी अब तक विश्रु का स्मरण करते थे, अब मेरा स्मरण करेंगे, जिस मन में विश्रु का ध्यान होगा, अब उस मन में हिरने कशपु का भैवास करेगा, हाँ, आपके आदेश का पालन होगा, असुर्राज, नहीं, नहीं, यह क्या करें अपत्र, अपना आदेश लोटा लो, रुक जाओ, यह नर्थ ना करो पत्र, यह नर्थ नहीं, सर्वथा उचित है देवी, विश्नु के शड्यंत्र का उत्तर है, शड्यंत्र, कि आप क्या करें रहे हैं गुरु देव, आप भूल गई देवी, कि विश्नु ने दानव संस्कृति का विनाश करना चाहा था, और अब वो अस्रों को मिटाना चाहता है, इसलिए उसने सबसे पहले आपके जेश्ट पुत्र, हिरन न्याक्ष का वत्का डाला, तो आपने उसे जीवित कर दिया होता, आपके पास तो संजीवनी मंत्र था, मैं जीवित कर देता, मैं अवश्य जीवित कर देता आपके पुत्र को, परन्तु उसे विश्नु ने स्वैम मारा था, और जिसे विश्नु स्वैम मार डाले, उसे पुनहर जीवित करना असंभव है, मुझे खेद है देवी, कि मैं आपके पुत्र हिरन याक्ष को, उन्हा जीवित करने में अस्मर्थ रहा, ए शिश, तुमने जो भी किया, उचित किया, पर इस से केवल विश्नु को इस मरण करने वालों का ही सर्वनाश होगा, विश्नु का कुछ नहीं बिगड़ेगा, गुरुदेव, ये तो मेरे अभ्यान का पहला चरण है, इसके उपरान तो मैं सीधा विश्नु पर प्रहार करूँगा, बहाँ चतुर है विश्नु, बहाँ शक्तिशाली भी, उससे टक्कर लेने के लिए, तुम्हें अपाँ शक्ति की आवशक्ता होगी, वो ज्वाला है, तुम्हें ज्वाला मुखी बनना होगा, वो वाईयू है, तुम्हें आनी का रूप लेना होगा, वो चंद्रमा की भाती शीतल है, तुम्हें सूरी की भाती दहखना सीखना होगा, वो नदी की भाती शान्थ है, तुम्हें ज्वार की भाती उमरना होगा, ए गुरुदेव, ये कैसी शिक्षा दे रहे हैं आप, गुरु तो अपने शिश्षे को कल्यान का मार्द दर्शाता है, आप तो मेरे पुत्र को विनाश का मार्द दिखा रहे हैं, चांद रहो माते शांद, ये तो गुरुदेव के महान कथन है, इसके एक-एक अक्षर के समक्ष मैं अपना सिर जुखाता हूँ, गुरुदेव, मुझे प्रकाश दीजिए, मुझे ग्यान दीजिए, मेरा पत परदर्शन कीजिए, मुझे आदेश दीजिए, तुम्हें ऐसी शक्ती प्राप्त करनी होगी, शिश्ष, जिसे कोई परास्त ना कर सके, स्वायम विश्णू भी नहीं, मैंने ऐसी शक्ती प्राप्त कर ली थी, परंदो विश्णू ने चल से, उसकी महत्ता घटा दी, उसने देवताओं को अमरत पिला कर, अमर बना दिया, अब मेरी शक्ती से भी महान शक्ती, तुम्हें प्राप्त करनी होगी, उस उस शक्ती को प्राप्त करने के लीए, मुझे क्या करना होगा, गुर्देव, तुम्हें तप करना होगा, शिश, घोर तप, अपूर तप, अपार तप, ऐसा तप, जिसका संसार में उधारन ना मिले, विश्णू का तप नहीं क्योंकि वो देवताओं का पक्षपाती है वो तुम्हें कुछ नहीं देगा शिव का भी नहीं क्योंकि वो मैं पहले कर चुका हूँ तुम्हें ब्रह्मा की तपस्या करनी होगी कि वही केवल तुम्हारी तपस्या के भुलावे में आ सकते हैं और फिर तुम उनसे वो वर्दान मांगना जो मैं तुम्हें बताऊंगा गुरुदेव की जैहो कि गुरुदेव कि मैं आज ही तपस्या के उद्देश से असुर लोग छोड़ दूगा मुझे आग्या दीजे गुरुदेव प्रणाम मते मारानी किया दू कहा है, कहा है आप? मारानी किया दू मारानी कया दू मारानी कया दू इस समय मैं जो मांगती मुझे मिल जाता आप की प्रतिक्षा कर रही थी स्वामी मुझे आपको एक शुब समाचार देना था समाचार तो मुझे भी देना था पर मुझे भय है यह समाचार आपके लिए शुब नहीं होगा क्या समाचार लाए है आप शिष्टाचार की मांग है कि शुब समाचार पहले सुने तो पहले आप कही है क्या समाचार है आप पिता बनने वाले हैं आप प्रसंद नहीं होएं कौन वेक्ति पिता बनने का समाचार सुनकर प्रसंद नहीं होगा मारानी प्रसंद समाचार यह है कि मैं अपने पुत्र के जन्म तक यहां लुक नहीं सकता यह क्या आप कहीं जा रहे हैं हाँ प्रिये मैं जा रहा हूं कि विश्ण से प्रतिशोद लेने की शक्ति को राप्त करने कि अपस्या पर जाने से पहले मैं तुम से बिदाली नहीं आया था मुझे तनिक बिग्यान नहीं कि तब सफल होने में मुझे कितना समय लग जाए स्वामी आप मुझे इस नवस्ता में छोड़कर दली जाएंगे विवश्ता है प्रिये विवश्ता मैंने प्रण ले लिया है और मेरी रक्षा कौन करेगा आप मुझे इसके आश्री छोड़े जा रहे हैं जिब तक आप नहीं आएंगे अब तक मैं क्या करूंगी आपकी रक्षा में कोई कमी नहीं रहेगी महारानी तेना पते विडाल अग्या सुराज मैं गुरुदेव के अदेश अनुसार तब करने के उद्देश से असुर लोग छोड़ कर जा रहा हूं महारानी कायोदी की रक्षा का उत्तरदायत मैं तुम्हें सुर्ण क्योंकि असुर लोग में मेरे उपरांत सबसे बल्वान और शक्तिशाली तुम हो विडाल कि मेरे लौट कराने तक तुम इनकी रक्षा करेंगे कि यदि तुमने कोई चूप की तो मेरे दंड से बच्च नहीं पाऊगे कि यदि मैं महारानी क्यादू की रक्षा में सफन रहा सुराज तो आप मुझे दंड देने के लिए जिवित ही नहीं पाएंगे जब तक मेरे शरीर में एक भी सास और रक्षा की एक भी भून चेश है मैं महारानी क्यादू की रच्चा का वचन देता हूँ विडाल मुझे तुमसे यही आशाद है हमारे दूसरे आदेश का क्या हुआ सैनिक चारों और फैला दिये गए हैं विश्णु के विरुद्ध अभियान आरंभ हो चुका है आपकी जय हो असुर्राज अब मुझे मिश्चिंटों का सिदा कर प्रिये है जब मैं लाट कराऊंगा तब मेरे पास इतनी शक्ति होगी कि कोई मेरे परिवार की और आंख उठा कर देखने का सहस्थ भी नहीं करेगा कि मुझे विदा करो कि मुझे यह जए आंख तेखने करे शाओ होगी कि मुझे लाट करें लाट करें लाटाई कि मुझे ओपड़ने का सहस्थ प्रियू करता करता है पूर्व थैंड़ का जा रहे हो मंदिर में क्यों जारा मंदिर में अपने विश्ण भगवान के पूजा करने जो मैं नित दिन करता हूँ कल भी की थी आज भी करूंगा कल की थी आज नहीं करोगे कल तुमारे लिए विश्ण की पूजा का अंतिम दिन था क्यों ये कैसी अनोखी बात कर रहे हो तुम मैं ठीक कह रहा हूँ, असुर राज हिरिनक केशपु का आदेश है, कि कोई विश्णु भगवान का नाम नहीं लेगा, कोई उसकी पूजा नहीं करेगा, कोई उसका स्वरम भी नहीं करेगा मैं तो लूँगा उनका नाम, वही मेरे इश्वर है ठेरो तुम अंदर नहीं जा सकते फे सेना पती, देखिए आपका सेनिक कैसी विचितर बात कह रहा है ये कह रहा है, कि मैं अपने विश्णु के मंदिर में प्रवेश्णा करूँ आप इसे समझाईए, कि विश्णु का नाम तो मेरे रोम रोम में बसा हुआ है अच्छा, तो तुम्हारे रोम रोम में बसा हुआ है विश्णु का नाम अब मैं निकालता हूँ तुम्हारे रोम रोम से विश्णु का नाम विश्णु हे सरवेश्वर क्या बात है प्रिये? कोई इतना निर्दई कैसे हो सकता है? कि एक व्रिद्ध असाहय मनुष्य पर इतना अत्याचार कमलनेयन हिरण्य कशिपू आप पर क्रोधित है पर क्रोध उतार रहा है निर्दोश मानों पर आपकी क्रोधाकनी कब भड़केगी आप किस बात के प्रतिक्षा कर रहे हैं समय की महादेवी समय की किस समय की उस समय की जब हिरन्य कशपू की गागर भर जाए समय कागर मैं आपकी बाते समझने में असमर्थ हूँ जगदीश्वर महादेवी अभी तो हिरन्य कशपू के पाप की गागर में दुशकर्म की पहली बून्द गिरी है इसके भर जाने की प्रतिक्षा तो करनी होगी न उस समय की प्रतिक्षा कर रहा हूँ मैं पर वो ये जानते हुए कि हिरन्या कशपराधी था आपसे शत्रुदा पर कमर कस रहा है हाँ महादेवी हर एक को मरने के लिए कोई न कोई बहाना तो ढूड़ना ही पड़ता है हिरन्य कशपू ने मेरी शत्रुदा को वो बहाना बना लिया है हे देवगाण हिरन्य कशिपु ने श्री विश्णु के विरुद अभियान आरम कर दिया है हमें चुप नहीं बैठना चाहिए परंतु देवेंद्र हिरन्य कशिपु भला हमारे भगवान विश्णु का क्या बिगार सकता है राई कभी परवत के सामने टिक नहीं सकती देवराज पर यदि हमारे होते स्री विश्णु को हिरन्य कशिपु को डंड देने का कस्वयम उठाना पड़े तो हमारे लिए इससे बड़ी लज्जा की बात और क्या हो सकती है सागर मंतन के समय उन्होंने हमारी जो सहायता की वो हमारे लिए एक रिण के समान है ये तो सत्ते हैं देवराज यदि उन्होंने सायता ना की होती तो हम्रित के प्राप्तिया संभव हो जाती पर देवराज अब हम करेंगे क्या हम हिरन्य कशिपु की तपस्या भंग कर देंगे तपस्या भंग? सोच लिजी देवराज हमने पहले भी एक बार देत्ये गुरु शुक्राचारे की तपस्या भंग करनी चाहिए थी परन्त उल्टे हमें हानी पहुँची थी उनकी बात और थी और हिरन्य कशिपुत असुर है इस बार हम कोई भूल नहीं करेंगे और श्री विश्णुकरण चुकाने का यही अफसर है अम ब्रह्मदेवाय नमा अम प्राजापत्ये नमा अम ब्रह्मदेवाय नमा अम प्राजापत्ये नमा अम प्राजापत्ये नमा अम प्राजापत्ये नमा तो प्रम्री वाइनमू मन में विश हो देश का होठों पर हरिनाम ऐसे तपका देखिये क्या होगा परिनाम हर युग में इतिहास की रही सदा यहरीत सत्य असत के युध में हुई सत की जीत हुई सत की जीत जो सुनेगा ये पुरान पाएगा सुख और गान पाएगा सुख और जान कर्म को ही धर्म जान प्रेम की तुझे रतान प्रेम की तुझे रतान पीत युग बता रहे है सत्य पत पे चल जो जान पिश्णु पुरा पिश्णु पुरा पिश्णु पुरा पिश्णु पुरा पिश्णु पुरा पिश्णु पुरा